तो फ्रेंड्स, मैं विकास और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Befikre. और आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि सऊदी का टूरिस्ट वीज़ा कैसे अप्लाई करते हैं। जैसे आपको मालूम है कि फर्स्ट ऑफ सितंबर से सऊदी का टूरिस्ट वीज़ा खुल चुका है और ये आपको E-Visa मिलेगा। तो इस पूरी वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि सऊदी का E-Visa आपको कैसे अप्लाई करना है, कौन सी वेबसाइट पे जाना है, कैसे आपको रजिस्टर करना है, क्या-क्या इन्फॉर्मेशन डालनी है और क्या वीज़ा फीस होने वाली है और क्या INSURANCE FEE होने वाली है। ध्यान से देखें, टैप टैप करके ना देखें, बिकॉज ऐसा हो सकता है कि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस हो सकती है और कोई वैल्यूएबल इन्फॉर्मेशन मिस होने से आपको जब आप अपना वीज़ा अप्लाई करेंगे तो प्रॉब्लम हो सकती है। तो पूरा वीडियो देख रहे हैं स्टार्टिंग से आखिरी तक, सारी इन्फॉर्मेशन इसमें सही से दी जाएगी। इससे पहले कि एप्लीकेशन कैसे फिल की जाती है मैं आपको बताना चाहूँ कि अगर आपकी रेजिडेंसी थ्री मंथ्स की वैलिडिटी है तभी आप इस E-Visa को अप्लाई कर सकते हैं। अगर इससे कम है तो आप लोग नहीं कर सकते। सो प्लीज़ ये आप ध्यान रखें कि कम से कम तीन महीने की रेजिडेंसी आपके रेजिडेंसी होनी चाहिए आपके वीज़ा पे, जब भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं सऊदी वीज़ा को। और सब, और इस वीज़ा के लिए आपको तीन तरीके की फ़ीस देनी पड़ेगी। सबसे पहले है application FEE, और उसके बाद है INSURANCE FEE, और उसके बाद है वीज़ा फीस। तो ये तीन टाइप की फ़ीस आपको देनी पड़ेगी। इस वीडियो में मैं ये तीनों फ़ीस आपको दिखाऊंगा कि कैसे कैसे पे करी जाती है। और इस आ, मेरे को समझाने के लिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया है और उस एग्जाम्पल को लेकर चला हूँ। इसमें जो नाम और सिटीज़ और बाकी इंफॉर्मेशन एक डमी डालूंगा और आपको पूरा दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और आपको फॉर्म फिल करने के बाद आपको सक्सेसफुली सऊदी का E-Visa मिल सकता है। सो, आखिरी तक देखें पूरी वीडियोस, टैप टैप करके ना देखें फिर दोबारा, बिकॉज काफ़ी सारी इंफॉर्मेशन है, छोटी छोटी है, वो मिस हो सकती है।
सबसे पहले आपको ये वाला लिंक खोलना है जो आपके अभी स्क्रीन पे दिख रहा होगा। इस लिंक का जो है उसे कॉपी करना है और गूगल पे डाल देना है और जैसे ही आप डालेंगे तो आपको जो सऊदी वीज़ा का स्क्रीन है वो खुल जाएगी। तो यहाँ पर दो आपको ऑप्शन मिलेंगे। हमें विजिटर वीज़ा वाले ऑप्शन पे जाना है जो सेकंड ऑप्शन है। वहाँ पर जाने के बाद हमें अपना आपको सबसे पहले रजिस्टर करना है। तो रजिस्टर करने के लिए जो नीचे रजिस्टर बटन है उसे क्लिक करेंगे। जैसे ही इसे क्लिक करेंगे तो एक और स्क्रीन खुल जाएगी। वहाँ पर हमें अपनी डिटेल्स डालनी पड़ेगी। सबसे पहले हमें अपना ईमेल आईडी डालना पड़ेगा। ईमेल आईडी डालने के बाद हम लोगों को पासवर्ड डालना है। जो पासवर्ड है वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स होना चाहिए, इजी पासवर्ड लेगा नहीं, तो इसीलिए जो पासवर्ड है उसमें थोड़े से नंबर, थोड़े से अल्फ़ाबेट, थोड़ा स्पेशल करेक्टर इस तरीके से लगा देगा कि, कि वो कॉम्प्लेक्स हो और फिर वो ले लेगा। एक बार लेने के बाद नीचे जो भी आपका कैप्शन साइड में लिखा है उसको आप वहीं पे दोबारा से लिख दीजिए और आप उसको बटन रजिस्ट्रेशन पे दबा दीजिए। जब आप रजिस्ट्रेशन पे दबाएंगे तो आपको एक ईमेल आ जाएगी और उस ईमेल पे आपको अपने जाके अपने आपका ये अकाउंट को एक्टिवेट करना है। एक बार ये अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
और अब आप अपने ईमेल आईडी को यहाँ पर डालेंगे, जो हमने रजिस्टर किया था वो वाला पासवर्ड यहाँ पे डालेंगे। और डालने के बाद जो कैप्शन दिया गया है साइड में, उसी कैप्शन को पूरे यहाँ टाइप कर देंगे और लॉगिन बटन पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप लॉगिन बटन पे क्लिक करेंगे, ये नई स्क्रीन खुल जाएगी। आपको इस पर क्लिक करना पड़ेगा ऐड न्यू एप्लीकेशन, बिकॉज हम लोग पहली बार इस वीज़ा को अप्लाई कर रहे हैं। और ये टर्म्स एंड कंडीशन होगी, इस टर्म्स एंड कंडीशन को आप सही से सब पढ़ ले, बिकॉज इसमें सारी काफ़ी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। और यहाँ पर प्राइस दे रखा है वीज़ा का, जो ten point five U S dollars है, वो आपको पे करना पड़ेगा। उसके बाद और टर्म्स एंड कंडीशन है, इन टर्म्स एंड कंडीशन को भी सही से पढ़ ले और इसको I agree पे कर ले। और यहाँ जाने के बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म आएगा, उसमें सब भरना पड़ेगा। इसमें टाइप ऑफ वीज़ा है, इसमें आपको सेलेक्ट करना है tourism visa, बिकॉज हम टूरिस्ट पर्पज़ के लिए सेलेक्ट कर रहे हैं। और भी कई तरीके के वीज़ा है, बट हम लोगों को tourism visa सेलेक्ट करना है। एक बार आप सेलेक्ट कर लेंगे tourism visa, उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन पे जाना है। जैसे कि मैं इसमें से अभी सेलेक्ट कर लेता हूँ तो tourism visa. काफ़ी सारे वीज़ा है, आप देख सकते हैं। बट अब इसके बाद आप किस तरीके से ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, आप बाय एयर, लैंड या सी। मैं ओपन छोड़ देता हूँ, तो उसमें किसी भी तरीके से हम लोग इसको आ सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर डिपेंड करना है कि कौन सी जगह से आप आ रहे हैं, तो वो जगह लाइक कुवैत हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे इसमें, ठीक है। और यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन भरनी है, जिसके अंदर अपना फर्स्ट नेम, लास्ट नेम आपको यहाँ पे डालना है और इसको आपको इंग्लिश में भी और अरबिक में भी डालना है। उसके बाद आपको वाइट बैकग्राउंड की फ़ोटो अपलोड करनी है। यहाँ पर आपको अपनी nationality इंफॉर्मेशन भरनी है, पासपोर्ट इंफॉर्मेशन रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर डाल देनी है। यहाँ पर आपको अपनी थर्ड इंफॉर्मेशन सेलेक्ट करनी है। थर्ड इंफॉर्मेशन सेलेक्ट करने के बाद सबसे नीचे आपको अपना जो यहाँ पर सिविल आईडी मिलता है उसकी इंफॉर्मेशन डालनी है, उसकी एक्सपायरी फायरी सब इंफॉर्मेशन डालने के बाद आप इसको सेव कर दीजिएगा।
पॉइंट से जो मुझे लगा कि मुझे बताने चाहिए यहाँ पर इस स्क्रीन के लिए कि सबसे पहले जो नीचे है वहाँ पर आपको सिविल आईडी देना है और इसकी एक्सपायरी देनी है और आपको यहाँ पर नीचे आपको अटैचमेंट दी जाएगी। उस अटैचमेंट में आपको अपना पासपोर्ट की कॉपी लगानी होगी और सिविल आईडी की कॉपी लगानी होगी। ये दोनों चीज़ें आपको लगानी है। यहाँ पर एक ऑप्शन है ऑक्यूपेशन, तो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जो ड्रॉप डाउन में ऑक्यूपेशन दी गई है वो ऑक्यूपेशन आपके आपके ऑक्यूपेशन से मैच करनी चाहिए, जब भी आप इस वीज़ा को अप्लाई कर सकते हैं। सो, जैसे आप मैनेजर है, इंजीनियर है, डॉक्टर है या या फिर ऐसे कोई प्रोफेशन में है, तो जो ड्रॉप डाउन में आ रहा है उसे सिलेक्ट कर लीजिए और जो उस ड्रॉप डाउन में नहीं आ, आ रहा ऑक्यूपेशन वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते। This is a very important information. जो पोर्ट ऑफ एंट्री है उसको सेलेक्ट करना है कि आपको बताना है कि सऊदी अरब आप कौन सी जगह से एंटर करने वाले हैं। आप एयरपोर्ट से आ रहे हैं तो उस एयरपोर्ट का सिलेक्ट कर लीजिए, अगर आप लैंड बॉर्डर से आ रहे हैं तो वो वाले लैंड बॉर्डर को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। वहीं पर ही आपको ऑप्शन मिलेगा अदर कंट्रीज़ का। अगर आप यहाँ इस वीज़ा से सऊदी अरब घूम के कहीं और कंट्री जाना चाहते हैं तो अदर कंट्री में सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे आप अगर दुबई जाने जाते हैं सऊदी अरब होते हुए घूमते फिरते तो आप दुबई सेलेक्ट कर सकते हैं। वहीं पर ही एक आपको ऑप्शन मिलता है उमरा का। अगर आप उमरा करना चाहते हैं तो वो उमरा का भी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सारी इन्फॉर्मेशन आप सही से डाल दीजिए। डालने के बाद आपको सेव का बटन दबाना है और आपको नेक्स्ट स्क्रीन पर ले दिया जाएगा।
अब आप आ जाएंगे नई स्क्रीन पे। यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर आपको दिखेगा, आपका INSURANCE ड्यूरेशन दिखेगा और आपको यहाँ पर अपनी एक्सपेक्टेड डेट डालनी पड़ेगी, कहाँ से सिटी से आ रहे हैं वो सिटी डालनी पड़ेगी और अपना ईमेल आईडी और टेलीफोन नंबर और पीओ बॉक्स नंबर बताना पड़ेगा और उसके बाद नेक्स्ट में आप बटन पर क्लिक कर देंगे। अब हम आ चुके हैं मेडिकल INSURANCE के लिए। जो अब यहाँ पर डिफरेंट टाइप के मेडिकल INSURANCE दे रखे हैं। हम इनमें से कोई भी एक कंपनी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके सामने हमें मेडिकल INSURANCE का अमाउंट दे रखा है। तो आप अगर सबसे सस्ती करना चाहें तो पहले वाली मेडिकल INSURANCE सेलेक्ट कर सकते हैं जो सबसे सस्ती है, या फिर आखिरी वाली। इन दोनों ऑप्शन पे से आप सेलेक्ट कर सकते हैं मेडिकल INSURANCE। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप पे आएंगे जिसके अंदर आपको वीज़ा फ़ीस देनी है। तो वीज़ा फ़ीस लगभग टेन पॉइंट फाइव डॉलर्स है जो आपको पे पे करनी पड़ेगी। आप क्रेडिट कार्ड से पे कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड की सारी इन्फॉर्मेशन डाल के आप इसे पे कर सकते हैं। ये स्क्रीन है, यहाँ पर आपको दिखाया जाता है कि आपको किस किस टाइप की पेमेंट करनी है। सबसे पहले आपको अपनी application fees पे करनी है जो है टेन पॉइंट फाइव डॉलर्स। सेकंड, उसके बाद आपको अपने INSURANCE फ़ीस करनी है, जो हम लोगों ने INSURANCE सेलेक्ट की थी सबसे सस्ती, वो है ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी सेवन डॉलर। और आखिरी में हम लोगों को वीज़ा फ़ी पे करनी है जो है एटी वन डॉलर। इन तीनों फ़ीस को पे करना है, एक एक करके पे करना है, ये आप एक साथ नहीं कर सकते हैं। ये जब तीनों को एक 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 करके पेमेंट कर देंगे सक्सेसफुली, उसके बाद आपकी पूरी पेमेंट हो जाएगी और कुछ ही दिनों में या कुछ ही टाइम बाद आपको अपना वीज़ा ईमेल पे आ जाएगा। कुछ इस तरीके का आपको अपने ईमेल पे वीज़ा आपको मिल जाएगा। आप उसका प्रिंट आउट भी निकाल सकते हैं या फिर आप सॉफ्ट कॉपी भी इसे रख सकते हैं और ये वीज़ा को आपको दिखाना होगा जब आप सऊदी अरब जाएंगे।
और अब मैं ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ और आपको जो टूरिस्ट वीज़ा मिलेगा वो आपको सिंगल एंट्री या मल्टी एंट्री भी मिल सकता है। सो डिपेंड करता है आपके ऑक्यूपेशंस पे और बाकी सारी इंफॉर्मेशंस पे, बिकॉज तो आप जब अप्लाई करें तो उस चीज़ आप देख सकते हैं। और अब मैं ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट में लिख के हमें बताएं कि सऊदी अरब का वीज़ा आप अप्लाई करना चाहते हैं तो क्या कोई इन्फॉर्मेशन हमसे छूट गई है बताना, या मैं तो आपको मैं कमेंट्स में बता सकता हूँ। और अगर कोई आपको रिलेटिव क्वेश्चन है कि भाई जो इसमें आपको समझ नहीं आया तो आप प्लीज़ कमेंट करके बता सकते हैं, तो हम डेफिनेटली उसको इसमें कवर किया जाएगा, आपको कमेंट्स को आप का आंसर दिया जाएगा। और अब now please subscribe my channel और इंस्टाग्राम पे भी आप फॉलो करें और हम चाहते हैं कि हम इसी तरीके से ग्रो करें आप लोगों के प्यार के साथ। तो अब मैं वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ। बाय।